दोस्तों नमस्कार। गुजरात का मतलब है रईसों की कतार, गुजरात का मतलब है व्यापारियों की कतार, गुजरात का मतलब है धंधा करने वालों का एक पूरा समूह, और गुजरात का मतलब है पैसे के वर्चस्व को अपनी हथेली में दबाकर धंधा करते हुए आगे निकल जाना। और गुजरात का मतलब है विकास की वह चकाचौंध जिसमें सिर्फ और सिर्फ पैसा चाहिए और पैसे के जरिए पैसा बनाना आना चाहिए। लेकिन गुजरात के भीतर राहुल गांधी ने आदिवासी का जिक्र क्यों कर दिया? और गुजरात में एक के बाद एक जब प्रोजेक्ट्स की लाइन लगी हुई है और समूची modi सरकार वहां चुनाव प्रचार कर रही है, दर्जन भर मंत्री लगातार बतला रहे हैं कि दरअसल कितने प्रोजेक्ट गुजरात में आए और उन प्रोजेक्ट्स के जरिए किस तरीके से गुजरात फल फूल रहा है। लेकिन इन सब के बावजूद भी राहुल गांधी वनवासी और आदिवासी का जिक्र क्यों कर रहे हैं? दरअसल इसके गूढ़ में पहली बार ना सिर्फ गुजरात बल्कि समूचे देश की राजनीति भी है, और उस राजनीति में कॉरपोरेट और सत्ता के बीच की जो घालमेल की स्थिति कॉरपोरेट को लाभ पहुंचाती है और सरकार की नीतियां उसी कॉरपोरेट के कैसे अनुकूल हो जाती है, यही मंत्र छुपा है। गुजरात में 27 सीटें आदिवासी क्षेत्र से आती है। इन 27 सीटों के दायरे में गुजरात का लगभग 15 से 18% ऐसी जमीन आती है जहां पर प्रोजेक्ट्स की कतार आने वाले वक्त में दिखाई देगी। लेकिन जो प्रोजेक्ट्स आ चुके हैं और उनकी संख्या तकरीबन 2 लाख करोड़ की आय से ज्यादा की है, उससे क्या कोई लाभ आदिवासियों को हुआ है? या आदिवासियों की जमीन जो फिलहाल गुजरात में एक लिहाज से खाली पड़ी है, उस जमीन पर सरकार की नजर है। और इसी दृष्टिकोण से समूचे देश में आदिवासी जिन इलाकों में रहते हैं वहां की जमीन पर कैसे कॉरपोरेट काबिज हो और सत्ता को उसका लाभ मिलता चला जाए, क्या यही लकीर खींची जा रही है? और इसी में सेंध लगाने की कोशिश राहुल गांधी ने की है। गुजरात के भीतर तकरीबन 8 बरस के दौर में 34 प्रोजेक्ट्स आए हैं। इन प्रोजेक्ट्स का आदिवासियों से कोई लेना देना बिल्कुल नहीं है। आप कहेंगे सड़क बन रही है तो आदिवासियों के लिए नहीं बन रही है क्या? आप यह भी कह सकते हैं कि दरअसल जो ट्रांसफार्मर लगा, यहां तक कि जो मोबाइल फोन के टावर्स भी लगे हैं, वह भी अगर आदिवासियों की जमीन पर बने हैं तो क्या ये आदिवासियों को लाभ नहीं पहुंचाएंगे? जितने संघ के प्रकल्प वहां पर चल रहे हैं आदिवासी इलाकों में और खास तौर से डांग के इलाके में, जो गुजरात में सबसे घनत्व वाला आदिवासी इलाका है, तो क्या इसका लाभ आदिवासियों को नहीं मिलेगा क्या? आदिवासियों की परिस्थिति गुजरात के भीतर 44% अपनी जमीन से इस दौर में बेघर हो गए हैं। वहां पर अलग-अलग प्रोजेक्ट्स ने काम करना शुरू कर दिया। 63% आदिवासी गरीबी की रेखा से नीचे हैं।
और उन सब के बावजूद भी उन इलाकों में जो भी प्रोजेक्ट्स किसी के माध्यम से गए, माध्यम से मतलब यह है कि वो सरकारी रास्ते से होते हुए यह कहते हुए गए कि दरअसल इसका लाभ आदिवासियों को होगा, उसका लाभ आदिवासियों को क्यों नहीं हुआ? और आदिवासियों की आर्थिक परिस्थितियों में बीते आठ बरस में कोई सुधार आना तो दूर, वह और नीचे उनकी आर्थिक सामाजिक परिस्थितियाँ और नीचे क्यों चली गई? दरअसल यही वो परिस्थिति है जिसमें गुजरात की 27 आदिवासी सीटों पर जीत किसे मिलेगी, उससे आगे की परिस्थिति यह है कि दरअसल इन इलाकों में जो 18 फीसदी जमीन फिलहाल सरकार की नजर उस पर पड़ी हुई है, वहाँ कौन-कौन से प्रोजेक्ट कैसे कैसे लाए जाने वाले हैं, उस पर सीधा हमला करने की कोशिश क्या राहुल गांधी ने की है? और राहुल गांधी जिस रणनीति को बना रहे हैं उसमें उनकी नजर में गुजरात या फिर कोई राज्य से कहीं आगे इस देश की सियासत और उसके बाद सियासत संभालते हुए इस देश में जो लूट तंत्र कॉरपोरेट के जरिए इस दौर में पैदा कर दिया गया, उस पर चोट करना तो नहीं है। हमें लगता है कि आज जरा सिलसिलेवार तरीके से आदिवासी, वनवासी, गुजरात के आदिवासी, इस देश के आदिवासी, आदिवासियों की जमीन, आदिवासियों की आर्थिक हालात, इन परिस्थितियों को जब आप समझना शुरू करेंगे तो तीन बातें आपके सामने उभर कर आएंगी। पहला, हर वो प्रोजेक्ट जो आदिवासी क्षेत्र में जाता है वो किसी न किसी बड़े कॉरपोरेट या इंडस्ट्रियलिस्ट का क्यों होता है? वहाँ पर कोई भी प्रोजेक्ट सरकार अपने तौर पर क्यों खड़ा नहीं कर पाती है? और तीसरी परिस्थिति है कि आदिवासियों को उससे कोई लाभ होता भी है या नहीं होता है, क्योंकि इसी दौर में सरकार ने ऐसा नियम कायदा भी बना दिया कि अगर पेड़ भी कटेंगे तो कल तक पेड़ जब कटते थे तो आदिवासियों से इजाजत ली जाती थी, लेकिन नए नियम कायदे के तहत आदिवासियों से पूछने की जरूरत नहीं है जो उस इलाके में रह रहे हों, क्योंकि आपके जहन में अगर 2013 उड़ीसा का जो वेदांत का जो पूरा का पूरा मामला सुप्रीम कोर्ट में गया और सुप्रीम कोर्ट ने जो उस पर फैसला दिया उसमें भी यह कहा कि कोई प्रकल्प, कोई योजना, कोई प्लान अगर आदिवासी इलाके में जाता है तो वहाँ पर आदिवासियों की राय महत्वपूर्ण होगी। और इतना ही नहीं, कॉन्स्टिट्यूशन की जो पांचवी छठी अनुसूची का जिक्र बार-बार किया जाता है उसके मद्देनजर भी सुप्रीम कोर्ट ने यह रूलिंग दी। लेकिन एक झटके में क्यों ऐसी जरूरत modi सरकार को पड़ गई कि पेड़ भी कटेंगे तो उसमें राज्य तो दूर की बात है, आदिवासियों से भी किसी तरीके से कोई सलाह मशविरा या इजाजत लेने की जरूरत नहीं है। यह एक पूंजी का ऐसा बड़ा खेल है जिसके ऊपर modi सरकार अगर बैठी हुई है तो उसमें सेंध लगाने का प्रयास राहुल गांधी कर रहे हैं। सवाल यह नहीं कि वो आदिवासी को कितना जगा सकते हैं, सवाल सिर्फ इतना है कि आदिवासी अगर इस बात को समझ जाए कि जो योजनाएँ आ रही हैं उन योजनाओं से उनको लाभ नहीं होगा, तो फिर शायद एक हल्का सा मोड़ आता है राजनीतिक तौर पर जो चुनाव में परिवर्तन की दिशा आदिवासियों के जरिए देखना चाहता है, क्योंकि राज्य दर राज्य, अगर राजस्थान से देखिएगा तो वहां पर राजस्थान से सटा हुआ इलाका ही है गुजरात का, राजस्थान में आदिवासी बहुल इलाका, बगल में मध्य प्रदेश का, इन तीन राज्यों में सौ से ज्यादा आदिवासी कॉन्स्टिट्यूएंसीज है जो विधानसभा की है। तो क्या एक साथ आने वाले वक्त को लेकर भी सेंध लगाने की कोशिश है, या फिर जिस पूंजी को modi सरकार पॉलिसीगत तरीके से बनाना चाहती है उसको लेकर कुछ नई रोशनी आदिवासियों का जिक्र कर कर कि इस जमीन पर पहला कब्जा तो उन्हीं का है, उनसे इस कब्जे को वनवासी कह के कैसे छीना जा सकता है, क्या चोट इस पर है? इस परिस्थिति को इसलिए जरा समझने की जरूरत है क्योंकि 2013 में सुप्रीम कोर्ट ने जब जजमेंट दिया तो कहा कि पेड़ काटने से पहले आपको इजाजत लेनी होगी, लेकिन उसके बाद केंद्र सरकार ने जो पेड़ काटने का अधिकार था वो कैसे अपने पास ले आया, और ये रूल 2022 का है जिसमें forest and climate change ministry ने बाकायदा नोटिफाई किया कि फॉरेस्ट कंजर्वेशन रूल 2022 के तहत हमको इजाजत लेने की जरूरत बिल्कुल नहीं पड़ेगी। और यहीं से यह बात शुरू होती है कि दरअसल राजस्थान के भीतर और मध्य प्रदेश के भीतर और उससे सटे हुए गुजरात के भीतर, तो गुजरात में जब अभी चुनाव है तो गुजरात के भीतर आदिवासियों के सवालों को लेकर क्या एक ऐसी परिस्थिति congress खड़ा करना चाहती है जिसमें गुजरात के वह कॉरपोरेट, वह इंडस्ट्रियलिस्ट भी सोच लें कि सत्ता जिन कॉरपोरेट्स के साथ है उन्हीं को यहां पर वो स्पेस देगी, क्योंकि एक के बाद एक, एक साल के भीतर 16 प्रोजेक्ट्स आदिवासी इलाकों में गुजरात के भीतर आए। 34 प्रोजेक्ट बीते कई दिनों से बड़े मेगा प्रोजेक्ट्स जो लाए गए वह आदिवासी इलाकों में लेकर आए। इस देश के भीतर में जितनी भी सीमेंट की फैक्ट्री चल रही है, जो पावर सेक्टर निकल कर आता है, और यहां तक कि जो टाइगर रिजर्व भी है वो आदिवासी बहुल इलाकों में ही है। और आदिवासियों को लेकर जो सवाल अभी तक नहीं कोई उठाता रहा, या यह सवाल भी किया जा सकता है क्या congress शासित दौर में यह नहीं होता था? होता था, लेकिन मौजूदा वक्त में जो कॉर्पोरेटाइजेशन bjp ने अपनी राजनीति का कर लिया है, ऐसा कॉर्पोरेटाइजेशन congress ने अपनी राजनीति का नहीं किया था। और यही वो परिस्थिति है जिसमें bjp के साथ कॉरपोरेट पर सेंध लगाने के लिए उस जमीन का सवाल उठाना होगा जिस जमीन पर तमाम प्रोजेक्ट्स धीरे-धीरे चलते चले जा रहे हैं।
गुजरात के भीतर बनासकांठा, सबरकांठा, पांचमहल, पंचमहल, दाहोद, बड़ोदरा, नर्मदा, भरूच, सूरत, नवसारी, डांग, वलसाड़, ये लगभग 27 सीटें हैं जो आदिवासी बहुल इलाकों से आती है। इसमें से 9 सीटों पर bjp ने पिछले चुनाव में कब्जा किया था, ज्यादा सीटों पर congress ने कब्जा किया था, तकरीबन 15 सीटों पर। लेकिन ध्यान दीजिए, जो गुजरात के भीतर में प्रधानमंत्री modi जिन बातों का जिक्र कहते हैं, जैसे उन्होंने बताया कि हमने 10,000 स्कूल ट्राइबल इलाकों में खोल दिए हैं, बिरसा मुंडा ट्राइबल यूनिवर्सिटी एक नर्मदा में बना दी है, श्री गुरु गोविंद सिंह विश्वविद्यालय गोधरा में बना दिया है, एकलव्य स्कूल की पूरी की पूरी कतार है, ट्राइबल क्षेत्र में हमने सड़कें बनाई है या बनाने की दिशा में है, तकरीबन बत्तीस हजार किलोमीटर हम बनाएंगे, कैबिनेट ने अप्रूव किया हुआ है और इस देश के भीतर में यह कमाल का काम होगा। यहां तक कि टेलीकॉम टावर्स जो हैं वह भी लगभग सात हजार गांव में, जिस तरीके सात हजार दो सौ सत्तासी गांव को दायरे में लाने के लिए तय किया गया, जिसमें गुजरात पहले नंबर पर आता है, फिर छत्तीसगढ़, झारखंड, उड़ीसा, नर्मदा, आंध्र प्रदेश, ये सारी चीजें आती हैं। लेकिन जो दाहोद का इलाका है उसमें नौ हजार हॉर्स पावर का इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव हम लेके आए हैं, यानी रेलवे की तरफ से। ये किसको लाभ देगा? जाहिर है ट्राइबल्स इलाके में है तो ट्राइबल्स को लाभ देगा। अब यहां से असल सवाल होता है कि दरअसल गुजरात के भीतर एक तरफ रईसों की कतार है, दूसरी तरफ आदिवासियों की जिंदगी जीने के लिए हर महीने लगभग चार सौ रुपए की कमाई या चार सौ रुपए का कंजम्पशन जो होता है, वो जो भोजन करते हैं और उसकी जो मार्केट की कीमत होती है वो महज चार सौ रुपए तक ही आ पाती है। पूरे महीने का हम आपसे जिक्र कर रहे हैं। अगर इस दृष्टि से देखें तो गुजरात के भीतर लगभग तिरसठ फीसदी आदिवासी गरीबी की रेखा से नीचे नजर आएंगे और जो प्रोजेक्ट्स वहां पर आए उससे लगभग तैंतालीस फीसदी आदिवासियों को अपनी जमीन छोड़नी पड़ी और वो जब शहरों की तरफ आए तो वो मजदूर के तौर पर आए और वहां उन्हें इस दौर में काम नहीं मिला। congress या Rahul Gandhi, Rahul Gandhi का जो प्लान है इस गुजरात मॉडल में कॉरपोरेट सेक्टर और आने वाले वक्त में जो भी इंडस्ट्रियलाइजेशन या कॉरपोरेटीकरण के जरिए विकास की जो पॉलिसी सरकार बनाना चाहती है, Rahul Gandhi दरअसल इस पदयात्रा के दौर में सचेत भी हुए हैं, तमाम लोगों से मिले और उन्हें यह जानकारी भी धीरे-धीरे समझ में आ रही है कि दरअसल इस देश की इकोनॉमिक पॉलिसी अगर कॉरपोरेट के हिसाब से बनाई जाएगी या एंटरप्रेन्योरशिप के लिहाज से अगर डेवलपमेंट सोचा जाएगा तो उससे इस देश का भला नहीं हो सकता है। और इस देश का मतलब शायद अस्सी फीसदी वह जनसंख्या जो हाशिए पर है और उसमें बड़ी तादाद आदिवासी बहुल इलाके इसलिए मायने रखते हैं क्योंकि तमाम शहरी इलाकों में जो डेवलपमेंट होना था या जो पूंजी लगनी थी या किसी कॉरपोरेट के जरिए जब कोई प्रोजेक्ट जाता है तो कॉरपोरेट ने भारत के भीतर में जो नए नए प्रोजेक्ट लगाए हैं उससे कोई डेवलपमेंट का कार्य नहीं हुआ है, बनिस्पत इसके कि उस जगह के इंफ्रास्ट्रक्चर का लाभ उस कॉरपोरेट को मिल जाता है और सरकार एनओसी और कौड़ियों के मोल उसे दे देती है और वहां के पूरे की पूरी जमीन का, खनिज संसाधन का वो एक्सप्लॉइट करता है। शायद इसीलिए जो पूरा का पूरा माइनिंग का इलाका है, उस माइनिंग की परिस्थिति को समझिए, जो सीमेंट की फैक्ट्री है, बॉक्साइट का जो पूरी खदान है, आयरन ओर की जो खदान है, वो सारी चीजें ट्राइबल इलाकों में ही मौजूद है। और उसकी लूट अगर modi सत्ता के काल में होती चली गई, ये होती थी, लेकिन वेदांता का मसला इसलिए है क्योंकि राहुल गांधी जब उड़ीसा गए थे तो वो आदिवासियों के हक में खड़े हो गए थे और उस समय मनमोहन सिंह की सरकार को झुकना पड़ा था। यानी एक चेक एंड बैलेंस चल रहा था और इस देश के भीतर में कॉरपोरेट या उसकी पूंजी से टकराने की ताकत किसी राजनीतिक सत्ता की इस रूप में नहीं रही जो इस दौर में कह सकते हैं कि राहुल गांधी ने अपने आप को ट्रेंड किया है, अपनी छवि को बदला है और शायद विचारों में भी एक ट्रांसफॉर्मेशन आया है। क्योंकि कोई भी कल्पना कर सकता है कि पदयात्रा छोड़कर गुजरात जाकर आदिवासी और वनवासी का जिक्र करना और उसके जरिए यह समझाना कि आप यहां के सबसे पहले बाशिंदे हैं और आप ही को हाशिए पर ढकेला गया। मसला इसके पीछे दरअसल वह पूरी की पूरी इकोनॉमिक पॉलिसी है जो कॉरपोरेट के आसरे modi सत्ता ने उनका मोनेटाइजेशन करने की एक शुरुआत की है। और modi सत्ता का बहुत साफ मानना है कि हर चीज की एक कीमत होनी चाहिए और कीमत लगनी चाहिए। उसी परिस्थिति को उभारने की परिस्थिति में congress आ जाए, राहुल गांधी इस प्रयास में अपनी बातों को कह रहे हैं और लगातार उनके सामने जो लगातार रिपोर्ट्स आ रही है, खास तौर से पदयात्रा के दौरान जो भी राहगीर उनसे मिला, उन्होंने उन मुश्किल हालातों को दिखाया। किसान मिले, मजदूर मिले, समाज सेवी मिले, ट्रेड यूनियन के लोग मिले, जो कॉरपोरेट के खिलाफ काम कर रहे थे वह भी मिले, जो न्यू इकोनॉमिक मॉडल पे काम कर रहे हैं वह भी मिल रहे हैं। एक पूरा ढांचा आने वाले वक्त को लेकर कैसा इस देश की इकोनॉमी को लेकर होना चाहिए, यह चिंतन मनन ही उनको आदिवासी और वनवासी की दृष्टिकोण को अलग करने के लिए गुजरात चुनाव में एक भाषण जो सूरत में दिया गया उसके मद्देनजर यह बड़ा महत्वपूर्ण है। अब आप सोचिए कि जो खास तौर से डांग, पंचमहल, भरूच, समरकांठा और बनासकांठा और खास तौर से इसके आगे नवसारी का इलाका चले जाइए और छोटा उदयपुर का इलाका चला जाइए, इन जगहों की परिस्थितियों में जो ट्राइबल्स रह रहे हैं और उनकी जो जमीन है, यहां पर जो प्रोजेक्ट्स आए हैं वो तकरीबन 22 प्रोजेक्ट्स कुछ ऐसे हैं, छोटे बड़े प्रोजेक्ट मिलाकर, जिसका लाभ आदिवासियों को नहीं हुआ बल्कि उस उसके जरिए आदिवासियों के इलाके से जो खनिज संपदा है, जो लकड़ी तक है, मान लीजिए आप वुड जो है, उसको भी वहां से कैसे ले जाया जाए, ये सड़कों ने काम किया और यह उस इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी ने काम किया, जिसके लिए टावर्स तक लगाए गए, लेकिन ट्राइबल्स की जिंदगी में सुधार नहीं हो पाया और उन इलाकों में काम करती हुई परिस्थितियों को सिर्फ टकटकी लगाकर आदिवासी देख रहा है। यह कुछ वैसे ही है जैसे झारखंड के गोड्डा में आप चले जाइए, वहां पर अडानी ने पावर प्रोजेक्ट लगाया। अब वहां जो बिजली पैदा होगी वो इस देश में खपत नहीं होगी, वह बिजली दी जाएगी बांग्लादेश को। लेकिन उस पूरे इलाके में जो गोड्डा का इलाका है पूरा का पूरा, वहां पर सारी जमीन आदिवासियों की है और आदिवासियों की जमीन को अडानी की कंपनी ने कैसे लिया, लोग रोते बिलखते रहे, लेकिन जमीन ले ली गई क्योंकि वह केंद्र ने वो पावर अपने हाथ में ले लिया और कहा कि अंतर्राष्ट्रीय तौर पर जब संबंध होते हैं तो किसी कंपनी को जब वहां पर जगह दी जाती है तो वह एक लिहाज से वहां पर स्टेट गवर्नमेंट भी कुछ नहीं कर पाई, यानी वहां पर आप वहां के मुख्यमंत्री जो हैं वह भी कुछ नहीं कर पाए। तो क्या ये एक ऐसी परिस्थिति इस देश के भीतर है कि इस देश में जो रूरल इंडिया है और उसके भीतर का जो आदिवासी इलाका है और जिसको वनवासी कह के वहां के जंगलों को खत्म करने की परिस्थिति और लूट की परिस्थिति जो शुरू हुई है, वह एक मुनाफेदार ढांचे के तौर पर गुजरात में मौजूद है। यह हो सकता है क्योंकि जो ढांचा नजर आया उसमें इस बात का खुले तौर पर जिक्र है कि खास तौर से अब अगर आप, आप विधानसभा की सीटों को देखिए, इसके पैरेलल में पॉलिटिक्स इसलिए जरूरी हो चली है क्योंकि राजनीतिक सत्ता के जरिए ही चीजें इंप्लीमेंट होती है। Rahul Gandhi इसको पकड़ना चाह रहे हैं क्योंकि मध्य प्रदेश में सैंतालीस विधानसभा की सीटें हैं जो बिल्कुल गुजरात से लगा हुआ है। जो राजस्थान का इलाका है वहां पच्चीस सीटें हैं, आदिवासी बहुल इलाके जो हैं और जो पच्चीस विधानसभा के क्षेत्र आते हैं वो राजस्थान से लगे हुए हैं। ये तीनों राज्य एक दूसरे से मिलते हैं। और इसके अलावा मान लीजिए आप जिक्र कहेंगे छत्तीसगढ़ का उनतीस सीटें हैं, कर्नाटक में पंद्रह सीटें, अलग-अलग राज्यों में सीटों की मौजूदगी है। लेकिन इस पूरी परिस्थिति के भीतर में तीन सवाल जो congress के या Rahul Gandhi के जो मेन प्लान का हिस्सा है, उसमें वो खासतौर से इस बात पर जोर देना चाह रहे हैं कि दरअसल इस देश के भीतर की जो इकोनॉमिक पॉलिसी ने अब उस ड्राई लैंड को पकड़ना शुरू किया है जहां पर कॉरपोरेट्स अपने प्रोजेक्ट को लेकर जा रहे हैं क्योंकि वहां पर खनिज संपदा की लूट हो सके। ये पहले हम लोग बेल्लारी में मान लीजिए देख चुके हैं, बस्तर में देख चुके हैं, या आदिवासी बहुल इलाके जो जिस तरीके से कंगाल और खोखले किए गए, लेकिन वहां के लोगों की स्थिति में कोई सुधार नहीं हुआ। तो क्या गुजरात के भीतर जो एग्रीकल्चर से जुड़े हुए मान लीजिए किसान है, मजदूर है, या युवा तबका है, या पाटीदार समाज का जो तबका है, अगर वह इस इकोनॉमिक मॉडल को समझ ले modi सरकार के, जिसमें उनका वाइब्रेंट गुजरात समाता है और डेवलपमेंट के लिए गुजरात की जमीन का उपयोग कैसे उसको मोनेटाइज करके मुनाफे में तब्दील करके सरकार के पास और सत्ता के पास पैसे आता है, क्या इसको वो समझा पाएंगे और लोग वहां के समझ पाएंगे? जहां पर सरदार पटेल की प्रतिमा जो लगाई गई, उस इलाके में आने वाले आदिवासी इलाकों, आदिवासी घर जो हैं, वहां पर अभी भी दो जून की रोटी मुहैया होना मुश्किल है। आर्थिक स्थिति बड़ी नाजुक है वहां पर, लेकिन बावजूद इसके चूंकि नजर आती है सरदार पटेल का जिक्र सत्ता करती है और उसके बाद वो कहती है ये कैसे पर्यटक क्षेत्र हो जाएगा। सवाल ही नहीं है कि वो कैसे पर्यटक क्षेत्र हो जाएगा, उसको जिस रूप में क्रिएट किया गया वो कॉरपोरेट और इंडस्ट्रियलिस्टों के लिए जमीन पर कब्जा कैसे करना है, तो उसकी योजनाओं का एक चेहरा अलग-अलग बिंबों के आश्रय, जैसे सरदार पटेल की प्रतिमा के आश्रय उस पूरे इलाके को कैसे अपने अनुकूल क्रिएट किया जाए जिसमें आदिवासियों की जगह ना बचे, इस दृष्टि से सरकार की पॉलिसी अगर चल रही है तो अभी तक यह होता आया कि तमाम राजनीतिक दलों को यह लगता रहा कि दरअसल पूंजी के बिना पॉलिटिक्स हो नहीं सकती है। और राहुल गांधी अपने गेम प्लान के भीतर इस सच को अब लाना चाहते हैं कि दरअसल पूंजी ना रहे, मेन स्ट्रीम मीडिया ना रहे, इस देश के जो ऑर्गेनाइजेशन, जो कॉन्स्टिट्यूशनल ऑर्गेनाइजेशन है वह भी ना रहे, और सत्ता अपने हिसाब से तानाशाही तरीके से चीजों को अगर पॉलिसी के लिहाज से इंप्लीमेंट करने की दिशा में बढ़ जाए तब आप काउंटर कैसे करेंगे? तो आपको जिक्र आदिवासियों का करना होगा, आपको ग्रामीण भारत का जिक्र करना होगा, आपको एग्रीकल्चरिस्ट का जिक्र करना होगा, आपको प्रवासी मजदूरों का जिक्र करना होगा, आपको इस देश के भीतर में एक ऐसे ढांचे को खड़ा करना होगा जो कि उस economy के उलट होगा जो मार्केट economy या लिबरलाइजेशन के दौर में सिर्फ कॉरपोरेट के हक में चली गई। यह पाठ पदयात्रा से धीरे-धीरे निकल रहा है और राजनीति को यह कितना प्रभावित कर पाएगा, कैसे कर पाएगा, क्योंकि congress के भीतर जो नेता हैं उनके भीतर भी कुछ सवाल है। वह इस राजनीति और इस अर्थव्यवस्था को तुरंत आत्मसात करने की स्थिति में नहीं है और शायद इसीलिए जो मेगा प्रोजेक्ट्स लिबरलाइजेशन रिज्म में आए उसमें पीवी नरसिम्हा राव से लेकर मनमोहन सिंह का बड़ा योगदान रहा है, लेकिन उसमें और अभी के दौर में एक छोटा सा फर्क है। वो फर्क है कि उस वक्त जो कॉरपोरेट थे वह अपने तरीके से काम कर रहे थे, अब जो कॉरपोरेट है वो सत्ता के लिए काम कर रहे हैं और सत्ता के लिए जो कॉरपोरेट काम ना करे उसकी कोई जगह नहीं है। यह एक नई परिस्थिति है कि हम पॉलिटिकल तौर पे आपको इजाजत देते हैं तो आपको पॉलिटिकल तौर पे अपने इंडस्ट्रीज को वहां लगाना है, उससे आपको लाभ होगा। कैसे लाभ होगा? तो इसीलिए प्राइवेट इंडस्ट्री को कानूनी तौर पर जाने की इजाजत है, जंगलों को काटने की इजाजत है, आदिवासी इलाकों में कुछ भी इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा करने की इजाजत है, लेकिन आदिवासी अगर कोई पेड़ काट ले तो उस पर फाइन लग जाता है। इसको दृष्टिकोण ये इसलिए और ज्यादा महत्वपूर्ण है। हमको लगता है यहां एक केस का जिक्र जरूर आपके साथ करना चाहिए। रायसा, रायसेन जिला जो मध्य प्रदेश का है, वहां का सिलबेनी गांव है। एम मध्य प्रदेश के फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने बतलाया, वहां पर एक आदिवासी है छोटे लाल, उन्होंने दो पेड़ काट लिए और उस दो पेड़ काटने की एवज में उन पे जो फाइन लगाया गया वह एक करोड़ बीस लाख का था। मामला अदालत में पहुंचा तो वहां पर जो रेंजर हैं, जो खास तौर से बिम्बोरी फॉरेस्ट के जो रेंजर हैं महेंद्र सिंह, उन्होंने एक बड़ी लाजवाब जानकारी दी। उन्होंने कहा कि इतना इसलिए लगाया गया क्योंकि एक पेड़ जो होता है वो 50 साल तक कितना फायदा देता है यह देखना चाहिए, और उसमें ऑक्सीजन सप्लाई जो होती है उसकी कीमत मार्केट रेट के हिसाब से ग्यारह लाख संतानवे हजार होती है। सिर्फ एक पेड़ का हम जिक्र आप आपसे कर रहे हैं। जो कंट्रोल वो एयर पॉल्यूशन को करता है उसकी लागत अगर आप मशीन से करना चाहें तो तेईस लाख अड़सठ हजार होगी। सॉइल इरोजन, सॉइल को नहीं इरोज ना करने दे, उसको समेट के रखे, और सॉइल फिल्ट्रेशन इस पे लगभग 19 लाख खर्च होगा जो एक पेड़ बचा लेता है। वाटर फिल्ट्रेशन लगभग 4 लाख खर्च होगा, उसको भी ये बचा लेता है, और वास्तविक जो उसकी कीमत होती है वो तकरीबन 2 लाख की होती है। यानी कुल 60 लाख रुपए एक पेड़ के जरिए 50 साल में कैसे होते हैं, अगर टेक्नोलॉजी के आसरे चले गए पेड़ काट के आप, तो क्या होता है। अब यहां से सवाल होता है कि बीते 8 बरस में इस देश के भीतर में जो रूरल इंडिया और ट्राइबल इंडिया का जो पूरा हिस्सा था, वहां इस देश में लगभग 118 प्रोजेक्ट्स बीते 8 बरस में कॉरपोरेट और इंडस्ट्रीज को दिए गए हैं, जिसमें माइनिंग भी है, जिसमें इस देश की जो सीमेंट फैक्ट्रीज है उनके भी हिस्सेदारी है और वो किस रूप में काम करते हैं वह भी है। और जो पेड़ काटे गए उनकी तादाद तकरीबन इस दौर में दसियों लाख है, क्योंकि अभी भी मान लीजिए मध्य प्रदेश के बाक्सवा में आप जाइएगा वहां पेड़ कट रहे हैं, माइनिंग के इलाके चाहे वो झारखंड हो, उड़ीसा हो, छत्तीसगढ़ हो, वहां पर भी देखिएगा पेड़ कट रहे हैं। तो इस देश के भीतर में लाखों पेड़ों का कटना लगातार जारी है, जो डेंस फॉरेस्ट होता है। उस तुलना में भारत की economy को अगर उसके समकक्ष रखिएगा तो कितना नुकसान हो रहा है। जब एक पेड़ का हमने बता दिया आपके सामने 60 लाख रुपए का नुकसान हो जाता है 50 साल में। एक पेड़ जो सेलम का पेड़ उन्होंने काटा, शीशम का पेड़ जो उन्होंने काटा, उसका जो आंकड़ा रखा गया, और ये उन्होंने जानकारी दी कि दरअसल ये पूरी की पूरी रिपोर्ट जो तैयार की गई है वो Indian Council of Forestry Research and Education की स्टडी के मुताबिक है।
शायद congress समझ रही है, शायद राहुल गांधी समझ रहे हैं कि आने वाले वक्त में इस देश के लिए कौन सी economy काम करेगी। शायद वो समझने लगे हैं कि दरअसल कॉर्पोरेटाइजेशन का सबसे विभत्स रूप अगर मौजूदा वक्त में है तो आने वाले वक्त में किस रूप में आगे लड़ाई ले जानी है। और शायद इसीलिए आदिवासी का सवाल राजनीतिक तौर पर उठा जरूर है, लेकिन दरअसल यह उस economy और इकोनॉमिक पॉलिसी पर सीधा हमला है जो modi सरकार का मूल मंत्र है, हर चीज को मोनेटाइज कर दो, हर जगह से पैसा कमा लो। यह सीधी चोट है राहुल गांधी की। समझना congress को है, समझना इस देश को है, आदिवासियों को है। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।